Hello dear friends, you are most welcome in my YouTube channel Adarsh Institute of English. सबसे पहले आप लोगों को Adarsh Institute Of English की ओर से महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे class BA Final की एक poem the wild colonial boy, इस पोएम के लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में, जो कि ये पोएम है आपकी the wild colonial boy, ये रिलेटेड है ऑस्ट्रेलियन इंग्लिश लिटरेचर से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आने के चांसेस रहते हैं। देखते हैं शुरू से। क्वेश्चन है, write a critical appreciation of the poem. Poem का क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिखिए। पोएम जिसका नाम है the wild colonial boy, उपनिवेशी लड़का, जिसे कहते हैं क्रिटिकल एप्रिसिएशन, जिसको हिंदी में बोला जाता है आलोचनात्मक प्रशंसा। तो इसे लिखा है विलियम वेंटवर्थ ने। तो शुरू करते हैं इसका आंसर। सबसे पहली हेडिंग है फर्स्ट इंट्रोडक्शन। तो विलियम चार्ल्स वेंटवर्थ, ये इनका कंप्लीट नेम है। ऑप्शन आ जाता है कभी कभी, what is the full name of William Wentworth, तो आंसर हो जाएगा William Charles Wentworth. Is a great Australian poet, ये एक महान ऑस्ट्रेलिया के पोइट हैं। He is a famous poet of literature, वह लिटरेचर के एक महान पोइट हैं। ये तो आपने इनका पढ़ा ही होगा कि इनका जन्म हुआ था 1790 में। 1790 में इनका जन्म हुआ था। और ही वाज अ पोइट, वह एक पोइट थे, एक्सप्लोरर थे, जर्नलिस्ट थे, पॉलिटिशियन थे। मतलब पोइट, एक्सप्लोरर, जर्नलिस्ट और politician. He was one of the leading figures of early colonial New South Wales. क्या मतलब, जो न्यू साउथ वेल्स है इसके वे अर्ली जो प्रारंभिक थे उपनिवेशी, उनमें से एक फिगर थे, आकृति थे। अब ये New South house Wales, New South Wales ही होता क्या है, ये साउथ ईस्टर्न ऑस्ट्रेलियन स्टेट, ये एक स्टेट है, राज्य है, इसका नाम है न्यू साउथ वेल्स। यहाँ पर वो कौन थे, एक one of the leading figures, उनमें से बहुत से जो लोग थे प्रारंभिक उपनिवेशी, उनमें से एक थे।
He has composed many poems, उन्होंने बहुत सारी पोएम कंपोज की हैं। The Wild Colonial Boy is one of them. Wild Colonial Boy उनमें से एक है। ये थोड़ा मिस्टेक हो गया, C O L L I A colonial, ये एल होगा यहाँ पे। उसके बाद आती है नेक्स्ट हेडिंग। नेक्स्ट हेडिंग है the title of the poem, poem का title. The Wild Colonial Boy is a famous poem of William Wentworth. Wild Colonial Boy William Wentworth की एक फेमस पोएम है। The title of the poem is well, well constructed. इस पोएम का जो टाइटल है, जिसका नाम है the title of the poem, जो कि है the wild colonial boy, ये वेल कंस्ट्रक्टेड है, मतलब अच्छी तरह से निर्मित है। Which belong to the wild colonial boy, जो एक वाइल्ड यानी अनियंत्रित, वाइल्ड मीन्स अनियंत्रित, कॉलोनियल उपनिवेशी बॉय लड़का, जो कि एक अनियंत्रित उपनिवेशी लड़के से संबंध रखती है। इंडीड वास्तव में the title of the poem is appropriate, वास्तव में जो पोएम का टाइटल है वह उचित है। ये होता है उचित, उचित मतलब अच्छा, अच्छी तरह से बना हुआ है, प्रॉपर है। उसके बाद आती है इसकी नेक्स्ट हेडिंग, जिसका टाइटल है the theme of the poem. Poem की थीम क्या है? The theme of the poem is to live a life free from slavery. Poem की जो थीम है वो क्या है कि एक ऐसा जीवन जीना जो कि गुलामी से स्वतंत्र हो, मतलब a life free from slavery, गुलामी से मुक्त जीवन जीना, ये इसकी थीम है। The poem describes about a wild colonial boy. ये जो पोएम है एक अनियंत्रित उपनिवेशी लड़की, सॉरी, लड़के के बारे में बताती है, who doesn't या does not wish to live a life, जो एक ऐसा जीवन जीना नहीं चाहता है विच is not free, जो कि स्वतंत्र ना हो। The name of the boy, उस बॉय का नाम जो था वह था जैक डुलन, लड़के का नाम था Jack Doolan, who is killed, जो मारा जाता है, but does not live a life of slavery, लेकिन वह गुलामी के जीवन को नहीं जीता है। He was a boy of free spirit, वह एक स्वतंत्र भावना वाला लड़का था। ये उसकी हो गई नेक्स्ट हेडिंग। इसके बाद आती है इसकी next heading, an inspiring poem, एक प्रेरणात्मक कविता। The Wild Colonial Boy is a highly inspiring poem. The Wild Colonial Boy एक उच्च प्रेरणात्मक पोएम है। The poem brings to light, ये पोएम जो है वो प्रकाश डालती है, प्रकाश मिलाती है those factors, उन बिंदुओं को, in which a poor honest family suffers, जिसमें एक गरीब निर्दोष फैमिली रहती है या कष्ट सहती है। सो बिटरली, इतनी बुरी तरह से, दैट इट्स यंग जनरेशन, जिससे कि जो कि इसकी युवा पीढ़ी है, by generation by terrorist, by terrorist मतलब आतंकवादी हो जाते हैं। यहाँ थोड़ी मिस्टेक हो गई है, ये, ये जो लिखा हुआ है यहाँ से इट्स यंग जनरेशन, यहाँ ये इसके स्थान पर आएगा, ये तो बाई ये तो रहेगा, यहाँ हो जाएगा बाई के स्थान पर बीकम, ये बाई के स्थान पर हो जाएगा बीकम। तो क्या हो जाएगा कि जो इसकी युवा जनरेशन है बीकम टेररिस्ट आतंकवादी हो जाते हैं, बाई टेकिंग आर्म्स भुजाएँ लेकर या शस्त्र लेकर, शस्त्र लेकर अगेंस्ट विपरीत में द अनफेयर अथॉरिटी, अनफेयर मतलब जिसे कहते हैं गलत, जो उचित ना हो, अथॉरिटी सुरक्षा के रूप में। तो अगर यहाँ से देखा जाए ये पोएम जो है ब्रिंग्स टू लाइट प्रकाश डालती है उन बिंदुओं पर, ये पोएम उन बिंदुओं पर प्रकाश डालती है in which a poor poor honest family, जिसमें एक गरीब बेचारा परिवार बहुत बुरी तरह से कष्ट सहता है और इतना कष्ट सहता है कि इसकी जो युवा पीढ़ी है वह आतंकवादी बन जाती है अपने हाथों में शस्त्र लेकर, और किसके विरुद्ध में, अगेंस्ट द अनफेयर अथॉरिटी, जो कि अपने अधिकारों का गलत नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं अधिकारी लोग, उनके विरोध में। The end of such rebel, ऐसे रिवेल्स मीन्स विद्रोह, ऐसे विद्रोह का अंत is always end of life, इसका अंत होता है, इसका अंत होने का मतलब है ज़िंदगी का अंत। इन अ यंग एज, एक युवा यानी एक नई युवा एज में कह सकते हैं, ऐसे विद्रोह के, ऐसे विद्रोह का अंत ज़िंदगी का अंत होता है और जो अंत बहुत शीघ्र हो जाता है। The poem is full of strong emotions, और ये पोएम जो है वह शक्तिशाली भावनाओं से जुड़ी हुई है। उसके बाद आती है आपकी नेक्स्ट हेडिंग जो कि है एन इम्प्रेसिव पोएम, एक प्रभावशाली poem. The wild colonial boy, the wild colonial boy जो है इज है अ हाईली इम्प्रेसिव पोएम, ये बहुत ही इम्प्रेसिव पोएम है। The, the impresses with its simple language, the के बाद में यहाँ पर द के बाद यहाँ पोएम होगा, या कह सकते हैं, ये कह सकते हैं इसका this poem, this poem impresses, ये पोएम इम्प्रेस करती है इसकी साधारण भाषा से, एंड इट्स ट्रेडिशनल स्ट्रक्चर, और इसके पारंपरिक स्ट्रक्चर से। There are poetic phrases like, कुछ काव्यगत फ्रेज यानी वाक्यांश हैं, जैसे कि फादर्स ओनली होप, इसमें ये फ्रेज आई है इस पोएम में, एंड मदर्स ओनली जो है एक ये इसमें फ्रेज आई है। उसके बाद आती है नेक्स्ट हेडिंग जो कि है अ पोएम ऑफ लिबर्टी, स्वतंत्रता की एक Poem. The Wild Colonial Boy is a poem, एक कविता है ऑफ लिबर्टी, स्वतंत्रता। ये एक स्वतंत्रता की कविता है। Jack Doolan and his friends, Jack Doolan और उसके मित्र, are great lovers of liberty, ये स्वतंत्रता के बहुत बड़े प्रेमी हैं। It is their sense, ये उनकी भावना है ऑफ लिबर्टी, स्वतंत्रता, ये स्वतंत्रता के प्रति उनकी भावना है। That they are united to face, जो कि वे सामना करने के लिए यूनाइटेड हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, जो कि वे सामना करने के लिए जुड़ जाते हैं। किसका सामना? ऑल डेंजर्स, डेंजर्स होगा डंगर होगा, वैसे D A N G E R, English तो एक तरह से कभी कभी लगता है उतानी भाषा है। और ये जी है, जी से क्या बनेगा? जी से जा बनेगा या गा? अब बोले डेंजर, वैसे बनना चाहिए गा तो हो जाएगा डंगर। यहाँ पर क्या है? डेंजर। एंड एंजॉय, आनंद लेते हैं, देमसेल्फ स्वयं, इन ऑल एडवेंचर, सभी एडवेंचर साहस का। तो क्या मतलब हुआ, ये जो पोइम है एक स्वतंत्रता की भावना रखती है, जिससे कि वे लोग जो है सभी खतरों का सामना करने के लिए आपस में जुड़ जाते हैं और सभी साहस का आनंद लेते हैं। They scorn slavery, they scorn means घृणा करना, स्लेवरी गुलामी से, वे गुलामी से घृणा करते हैं। आयरन चेन्स, लोहे की जंजीर से, मतलब बेड़ियों से, वह गुलामी से बेड़ियों से घृणा करते हैं। एंड मेक एफर्ट्स, और प्रयास करते हैं, एफर्ट्स मीन्स प्रयास करना, to live a life of liberty, और एक स्वतंत्रता का जीवन जीने का प्रयास करते हैं। उसके बाद आती है आपकी लास्ट हेडिंग, कंक्लूजन, निष्कर्ष। क्या है? इन this way, इस प्रकार से, it can be said, ये पैसिव वॉइस में बन गया इतना, ये कहा जा सकता है कि, इस प्रकार से ये कहा जा सकता है कि the wild colonial boy, जो वाइल्ड कॉलोनियल बॉय पोएम है, is a very impressive, बहुत ही प्रभावशाली एंड इंस्पायरिंग पोएम, और बहुत ही प्रेरणात्मक पोएम है, composed by William Charles Wentworth, जो कि विलियम वेंटवर्थ ने लिखी है। तो ये थी आपकी पोएम जिसका टाइटल है the wild colonial boy. Important poem है, इसका लॉन्ग क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो ये थी आज की वीडियो। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।